तो गाइस आज की इस वाली वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Indian bikes driving 3D versus Indian theft auto. ये दोनों ही गेम आजकल काफी ज्यादा ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं, तो चलो कंपैरिजन करके देखते हैं इनमें से कौन सी गेम बेस्ट है और इन दोनों गेम्स को टेन में से कितने नंबर मिलेंगे ये मैं आप लोगों को वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक चैलेंज है, जो लोग Indian bikes driving 3D खेलते हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे और जो लोग indian theft auto खेलते हैं वो इस वीडियो पे कमेंट करेंगे। तो फटाफट से लाइक और कमेंट कर दो, मैं भी देखता हूँ किस गेम के फैंस ज्यादा है। बाय the way चलो बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ।
A few moments later.
तो गाइज हमारी फर्स्ट गेम है Indian bikes driving 3D और जिन लोगों को ये गेम नहीं पता उन लोगों को क्या ही बोलूं भाई मैं, तो फिर भी मैं बता देता हूँ। ये है अपने गेम का कैरेक्टर जो जी टी ए फाइव के फ्रैंकलिन जैसा दिखता है। और ये जो बाइक आप लोग देख रहे हो जेड एक्स टेन आर, ये भी इसकी है। और इस साइड पे पचास लाख की फॉर्च्यूनर, ये भी इसकी ही है भाई। और ये रहा इसका स्विमिंग पूल जहाँ पे ये स्विमिंग करता है, नहाता है और फुल टू टाइम पास करता है। और ये जो सामने आप लोग बहुत बड़ा बंगला देख रहे हो, ये पूरा का पूरा बंगला इसका ही है भाई। आप लोग इसके लुक्स पर बिल्कुल मत जाना, ये टकला है तो क्या हुआ, इसके पास बहुत ज्यादा पैसा है। और ये रहा इसका हॉल जहाँ पर शेर की पेंटिंग लगी है और यहाँ पर ये बैठता है, आराम करता है। और ये रहा इसका बेडरूम जहाँ पर ये सोता है और इस बेड पर आराम से बैठ के टीवी भी देखता है। और जब आप लोग यहाँ से ऊपर जाओगे आप लोगों को यकीन नहीं होगा भाई साहब, इसने यहाँ पर पूरी की पूरी जिम बना के रखी है। इसलिए भाई इसकी बॉडी तो देखो कितनी ज्यादा तगड़ी है, इसके डोले शोले भी देखो, क्योंकि रोज सुबह उठ के सबसे पहले दो घंटे तक जिम मारता है। तो चलो बाकी सब कुछ तो हो गया, बट भाई इसने इतना बड़ा बंगला बनाया बट इसके घर में इसने टॉयलेट नहीं बनाया भाई। लगता है बाकी सब कुछ काम स्विमिंग पूल के अंदर ही करता है, नहाना और हगना। तो चलो गाइस बढ़ते हैं अभी सेकंड गेम की तरफ जो कि है indian theft auto. तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं indian theft auto के अंदर और भाई ये रहा हमारा कैरेक्टर जो कि देखो भाई कितना ज्यादा खतरनाक दिखता है। और गाइस ये तो देखने में तो same to same AB de Villiers जैसे दिखता है भाई। आपको क्या लगता है कमेंट्स में जरूर बताना। भाई इस गेम के अंदर हम अपने कैरेक्टर का फेस भी देख सकते हैं but Indian bike driving 3D के अंदर नहीं देख सकते। बाकी सब छोड़ो, हमारे कैरेक्टर के पास है एक बहुत ही प्यारा सा डॉग जिसका नाम है शेरू। और ये बटन दबाने के बाद ये खड़ा हो जाता है और फिर से दबाने के बाद ये बैठ भी जाता है। बाकी हमारे कैरेक्टर के पास कार कलेक्शन बहुत ही ज्यादा तगड़ा है भाई। ये देखो यहाँ पर थार है, एक बाइक है, यहाँ पर और एक थार है, एक स्कॉर्पियो भी है। और इधर है एक बहुत ही बड़ा स्विमिंग पूल जो कि भाई अपनी Indian bikes driving 3D के स्विमिंग पूल से बहुत ज्यादा बड़ा है, आप लोग देख सकते हो। और ये रहा सामने अपना प्यारा सा घर जो कि भाई बहुत ही ज्यादा बड़ा है। लेकिन उसे देखने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज दिखाना चाहता हूँ जो कि है भाई इस पार्किंग के अंदर। और भाई इस पार्किंग के डोर अपने आप खुल भी जाते हैं। और गाइस ये देखो इस पार्किंग के अंदर है अपना असली वाला कार कलेक्शन जिसके अंदर दो दो सोने की कार से और भाई एक पोर्शे भी है जो कि फुल्ली मॉडिफाइड है। ये देखो भाई सोने की थार।
और यहाँ पर है अपनी super bike Ninja S two R. भाई सच में अपना कैरेक्टर बहुत ही ज्यादा अमीर है। तो चलो अभी देखते हैं इसका घर। यहाँ पर है इसके घर का मेन डोर जहाँ से हम एंट्री मारते हैं। और यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा एक सोफा जिसके ऊपर कोई भी नहीं बैठता है। और यहाँ पर है इसका छोटा सा किचन। यहाँ पर है खाना बनाता है कि नहीं मुझे नहीं पता। तो चलो अभी देखते हैं इसका दूसरा रूम जो कि है यहाँ पर। और भाई ये है इसका मेन हॉल जहाँ पर ये बैठता है और सब कुछ काम करता है। और एक बार देखो भाई ये कितना ज्यादा बड़ा रूम है जहाँ पर ये कुछ भी कर सकता है। और यहाँ से बहुत बढ़िया व्यू दिखता है। और बाकी इस रूम में एक बहुत बड़ा टीवी जिसके अंदर अभी कुछ भी नहीं लगता क्योंकि यहाँ पर नो सिग्नल है। इसने अभी टीवी का रिचार्ज नहीं करवाया। इसके पास इतना पैसा है फिर भी रिचार्ज नहीं करवाता। और यहाँ पर ये बैठ के लैपटॉप पर काम भी करता है। और ये देखो गाइस यहाँ पर हम अपने कैरेक्टर के कपड़े भी चेंज कर सकते हैं। ये feature same to same G T A five जैसा है। ये देखो हम अपने कैरेक्टर को गंजा भी कर सकते हैं, टोपी भी पहना सकते हैं। बट गाइस ये हेयर स्टाइल में ही अच्छा दिखता है। बाकी यहाँ पर सनग्लासेस है। और ये देखो भाई यहाँ पर ये शर्ट्स, बट अभी मुझे ये वाला शर्ट अच्छा लग रहा है तो चलो ये वाला ही पहनते हैं। और पैंट बाकी यही रहने देते हैं। बाकी गाइस ये अपना रुमाल जिसे पहनने के बाद अपना कैरेक्टर पूरा देसी लगता है, फुल इंडियन वाली फील आती है भाई इसे देखने के बाद। तो चलो भाई अपना कैरेक्टर हो चुका है फुल्ली रेडी। बाकी गाइस हम इस घर के ऊपर वाले फ्लोर पे नहीं जा सकते क्योंकि वो अभी तक नहीं बना है। तो ये है गाइस indian theft auto का पूरा का पूरा हाउस। तो गाइस अभी हम फिर से आ चुके हैं Indian bikes driving 3D के अंदर। तो अभी देखते हैं इस गेम के अंदर क्या क्या है। तो गाइस ये था अपने कैरेक्टर का ओल्ड वाला हाउस जिसके अंदर ये पहले रहता था, अभी नहीं रहता। और ये रही इस गेम की सिटी जो कि ज्यादा बड़ी तो नहीं है बट ठीक ठाक है। और इस गेम के अंदर एक बहुत बड़ा एयरपोर्ट है जिसके अंदर दो एरोप्लेन्स खड़े होते हैं, बट हम इन्हें नहीं चला सकते। हम सिर्फ इस छोटे वाले एरोप्लेन को चला सकते हैं जो कि चलाने में बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। देखो भाई ये कभी ढंग से उड़ता ही नहीं है यार, हर बार बहुत ही गंदा वाला क्रैश हो जाता है। बाकी गाइस इस गेम के अंदर एक कार शोरूम भी है जो कि सिर्फ नाम का कार शोरूम है। इसके अंदर आपको एक भी कार दिखाई नहीं देगी, पता नहीं इसके अंदर इन्होंने कार्स क्यों नहीं रखी। और गाइस कार शोरूम के सामने ही आप लोगों को देखने को मिल जाएगा एक बहुत ही बड़ा कंस्ट्रक्शन एरिया जो कि पूरा का पूरा खाली है। बस यहाँ पर आपको दो चार बिल्डिंग्स देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर एक बहुत बड़ा कंटेनर एरिया भी देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आप अपने कार या बाइक से स्टंट भी कर सकते हो। और इस गेम के अंदर एक छोटा सा रेलवे स्टेशन भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर खड़ी होती है एक ट्रेन जिसे आप लोग चला भी सकते हो। यहाँ पर एक छोटा सा पेट्रोल पंप भी है जहाँ से आप गाड़ी के अंदर पेट्रोल नहीं डाल सकते। और ये है इस गेम का पुलिस स्टेशन जहाँ पर ये दो पुलिस वाले बाहर खड़े होते हैं और बाकी के अंदर बैठे होते हैं। और यहाँ पर ये लोग पता नहीं क्या कर रहे होते हैं। और अंदर एक कैदी है जिसे हम एक भी गोली मारते हैं तो भाई ये पुलिस वाले सीधा हमें सीधा मारने आते हैं। तो चलो अभी हम इन्हें खत्म कर देते हैं। भाई मर यार, मेरे भी हेल्थ बहुत ज्यादा कम है। अबे यार इन्होंने तो मुझे मार दिया।
तो गाइस चलो अभी देखते हैं indian theft auto में क्या है। भाई इसकी सिटी देखो बहुत ज्यादा बड़ी है, ये इस सिटी का मैप आप देख ही सकते हो कितना ज्यादा बड़ा है।
तो कि आप
और गाइस ये इस सिटी का पार्क, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बस पूरा का पूरा खाली पड़ा है। और गाइस इस गेम के अंदर एक गैरेज भी है जिसके अंदर हम अपनी कार को मॉडिफाई कर सकते हैं। भाई ये मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, ये फीचर बिल्कुल जी टी ए के जैसा है। तो यहाँ पर हम अपने कार का कलर वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हैं। और ये देखो यहाँ पर टायर्स भी चेंज कर सकते हैं। और गाइस ये देखो यहाँ पर हम व्हील्स की साइज भी बड़ी या छोटी कर सकते हैं। भाई ये देखो भाई ये कितना खतरनाक फीचर है। तो चलो यहाँ पर दोनों व्हील्स को एकदम बड़ा कर लेते हैं और यहाँ पर रिम का कलर भी चेंज कर देते हैं। तो गाइस स्मोक का कलर कुछ भी यहाँ पर सेट कर देते हैं फटाफट से। तो गाइस ये हो चुकी है अपनी बाइक रेडी। और भाई बाइक देखो बहुत ही ज्यादा फनी लग रही है, ठीक से चल भी नहीं रही है। बाकी गाइस इस गेम के अंदर एक अच्छा सा कार शोरूम भी है जहाँ से हम कार परचेस कर सकते हैं। तो चलो यहाँ से एक कार परचेस करते हैं। मैं लेने वाला हूँ ये पोर्शे। तो चलो मैंने इसे परचेस कर लिया है। अभी हमें जाना पड़ेगा शोरूम के पीछे जहाँ पर अपनी कार खड़ी होती है। तो गाइस ये देखो यहाँ पर अपना बहुत ही अच्छे से स्वागत भी होता है। और ये रही हमारी ब्रांड न्यू कार जिसे अभी हम अपने घर ले जा सकते हैं। तो गाइस इस गेम के अंदर एक छोटा सा विलेज भी है जो कुछ ऐसा दिखता है। और गाइस इस गेम के अंदर आप लोगों को Indian bikes driving 3D जैसे बहुत सारे वेपन्स देखने को मिल जाएंगे। चलो एक बार इस आरपीजी को ट्राई करके देखते हैं इस रिक्शा के ऊपर। और भाई ये भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक फटती है भाई। बट गाइस इसकी वजह से मेरे पीछे पुलिस लग गई यार, अब मुझे इनसे निपटना पड़ेगा भाई। अबे यार ये तो बहुत तेजी से गोलियां बरसा रहे हैं यार। रुको अभी इनकी गाड़ी लेकर ही भागता हूँ भाई, सीधा इनके ऊपर चढ़ा दूंगा अभी तो। अबे सामने तो आओ। अरे ये क्या हो गया भाई, गाड़ी क्यों नहीं चल रही भाई? अबे यार इन्होंने तो पूरी गाड़ी की बैंड बजा दी भाई, पूरे टायर अलग कर दिए गाड़ी के। तो गाइस अभी बढ़ते हैं Indian bikes driving 3D की तरफ। इसमें आप लोगों को एक फ़ोन देखने को मिल जाएगा जिससे आप कार, बाइक, गाड़ी कुछ भी स्पॉन करा सकते हो, यहाँ तक कि डायनासोर वगैरह कुछ भी स्पॉन करा सकते हो भाई। तो देखो इस गेम में भी बहुत सारे वेपन्स है जिससे आप लोग इन्हें मार सकते हो। और इसमें आप लोगों को आरजीएस टूल नाम का एक फीचर देखने को मिल जाएगा जिससे आप बिल्डिंग, ट्री और कोई भी चीजें मतलब कुछ भी स्पॉन करा सकते हो भाई। और आप इसकी मदद से आप अपनी खुद की सिटी भी बना सकते हो। तो गाइस ये फीचर तो बहुत ज्यादा मजेदार है। और बाकी आप इसी फोन से अपने कपड़े वगैरह सब कुछ चेंज भी कर सकते हो। Indian theft auto में भी आप लोगों को एक फोन देखने को मिल जाएगा, इससे आप लोग गाड़ी, बाइक कुछ भी स्पॉन कर सकते हो। और आप एनपीसी का चिटकोड डाल के एनपीसी भी स्पॉन कर सकते हो। तो गाइस इस फोन में आप लोगों को आरजीएस टूल जैसा कोई फीचर देखने को नहीं मिलता, आप लोग यहाँ पे सिर्फ चिटकोड ही डाल सकते हो। तो गाइस फाइनली ये था हमारा Indian bikes driving 3D और indian theft auto का कंपैरिजन। तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इन दोनों गेम्स को 10 में से कितने नंबर्स मिलेंगे। तो मैं Indian bikes driving 3D को दूंगा 10 में से 9 की रेटिंग और indian theft auto को दूंगा 10 में से 8.5 की रेटिंग। वैसे दोनों ही गेम अपनी अपनी जगह पर बेस्ट है। तो अभी आप लोग मुझे बताओगे कि दोनों में से कौन सा गेम ज्यादा अच्छा है। तो फटाफट से कमेंट्स में बताओ Indian bikes driving 3D best है या फिर indian theft auto. और ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।